प्रिंट स्वागत है आप सभी का साथियों चलिए आप सभी के लिए फिर लेकर आ चुके हैं जनल साइन्स का महत्पूर्ट सेसंस आप लोगी स्क्रीन पर देख पा रहे होगे साथियों टॉट 25 क्यूस्टंस विदिन 10 मिनट में आप सभी कर लोगे साथियों यदि आप दिल करने आप लोग पूर रूप से उस्क्रीनस को जान लोगे तो दोस्तों आप लोग चलिए देखें साथ यह आप लोग देख पा रहे हो से पदार्थ का पर मार्वतिदान किसो ने प्रतिपादित किया था था तो सबी को डिपली में बता दे संपूर्ड पदार्थ 988 सूच आप से क्या का जाता है एटम आप लोगों को बता देना चाहते हैं परमाड़ों को विभाजित नहीं किया जा सकता साथियों परमाड़ों को ना तो निर्मित किया जा सकता और ना ही नश्ठ किया जा सकता है जितने पत्तों हैं उतने प्रकार के परमाड भी होते हैं साथियों आप लोग आज से जान लीजिएगा यानि पदात का परमान सिध्धान्त किस ने प्रतिपादित किया था तो आपका एक एंसर होना चाहिए वर्ष 1803 में ब्रिटिस रसायन सास्त्री जान डाल्टन ने इसका सिध्धान्त प्रतिपादित किया था बी आप सुन्स आप सभी का राइट अंसर से अच्छा लगे वीडियो को लाइक कीजिएगा सातियों हम आप सभी को उन सातियों को बिसेस्त तोर से धन्नवाद करना चाहते हैं कि जो प्रतेक क्यूस्टन का एंसर कमेंट बॉक्स में देते हैं उन लोगों को वेरी वेरी थैंक सातियों आप लोग कमें परमाडू के संगहटन में सामिल मौलिक कड़ हैं आप सभी का इसकूस्टन का राइट अंसर सातियों सी ऑप्सन प्रोटान इलक्ट्रोन और न्यूट्रान आप सभी को बता दे सातियों उपर हमने परमाडू के बारे में बताया है क्या है परमाडू परमाडू सातियों पत्यंत सूचों या अद्रिस कड़ों से निर्मित होते हैं एक्चुली उन्हीं को ही एटम यानि परमाडू कहा जाता है और सातियों परमाडू तीन घटकों से यानि तीन कंपोनेंट से बने होते हैं प्रोटॉन इलक्टॉन और न्यूटॉन आप सभी को बता दें हैं लक oppress ne क्या था इलक्टॉन की कोजो की इलक्टॉन की झोज जे जे टॉंसन ने किया था और की खोज जेम्जश चैडविक ने किया था आप सभी को पूरा क्लियर रूप से एक और बात बता देना चाहते हैं नूटॉन एक उदासीमी कड है और सात्यों इलक्टॉनALI čार् क्यों पर्माड का निर्माड करते हैं यानि पर्माड के संगठन है यह आए दूस्तों अगले क्यूशन की तरफ मूप करते हैं ऐसे पर्माड जिन में प्रोटानों की संख्या समान परन्तु नियूट्रानों की संख्या भिन भिन राती है क्या कहलाते हैं तो सातियों उसका राइट असवर्स है ऐसे परमाड जिन में प्रोटानों की शंख्या शमान परंतु निउट्रानों की शंख्या भिंद भिं होता है उसे आइसोटोप कहा जाता है समस्थानिक कहा जाता है आगे इसे और भी क्यूस्टन आएगा आप सभी को यहां पर ध्यान देने की बा किरोडों में होता है साथियों कैथोड किरोडों में क्या होता है बी ऑप्सन द्रमान तथा आवेस दोनों होता है साथियों द्रमान तथा आवेस दोनों होता है कैथोड किरोडों में आई दूस्तों अगले क्यूस्टन की तरब जिस तत्त्त के परमाड में दो प्रोटान दो न्यूट्रान और दो इलक्ट्रान हो उस तत्त की द्रबमान संख्या कितनी होती है आप सभी को पहले द्रबमान संख्या के बारे में बता दें सात्यों द्रबमान संख्या बराबर होता है प्रोटान की संख्या प्लस न्यूट्रोन की संख्या अब यहां दो प्रोटान के राइट अन्सवर्स चार यानि B options आप सभी का राइट अन्सवर्स है किसी तत्व की द्रमान संख्या उसके नाभिक में उपस्तित प्रोटान एवंग नियोट्रानों की संख्या के योग के बराबर होता है आएए दोस्तों अगले क्यूसंस की तरफ मूप करते हैं अच्छा अलगे वीडियो को बेशक्त लाइक करना नभूलिएगा और जितने वी दोस्त रेगुलर हैं वीडियो को जादा से जादा सेर करिएगा जिससे मोटिवेशन बना रहे हैं आईए दोस्तों क्यूसंस दिखिए निमलखित में से किसमें न्यूट्रान अनुपस्तित होता है ह हमने आप सभी को पहले ही न्यूट्रान के बारे में बता दिया साथियों परमाड में यह उदासीन कड़ है न्यूट्रान साथियों अब न्यूट्रान अनुपस्तित होता है किन में तो इस क्यूसंस का राइट अंसर्स आप सभी को बता दे साथियों हाइड्रोजन में जो की तरव movements करते हैं निमनलिखित में चैक्व कौन सा एक आवेश रही कड़ा है तो साथिन निमनलिखित में से कौन सा एक आवेश रही हिद कड़ा है इसक्यूसिंस और आप सभी को बटा दे इसक्यूसिंस का डी audiences हमने आप सभी को ऊपर ही बताया था पारुमाल में न्यूट्रॉन एक उदासीन कड़ है यानि आवेस रहीत कड़ है इसमें कोई भी चार्ज नहीं होता आप सभी को हमने पहले ही बता दिया था इलक्टरान में सात्यों रिलावेसित चार्ज होती है और प्रोटान में बात किया जाय तो इसमें धनावेसित चार्ज होती है यानि धनावेसित होते हैं ये आप सभी को अगला क्यूस दिख गया होगा निमलकित मेशे कौन से हाइड्रोजम के समस्थानिक है समस्थानिक अब आईसोटोप आईसोटोप के बारे में हमने उपर ही पहले आप सबी को बता रखा है बताया था वे तत्व जिन में परमाणू संख्यां समान यानि प्रोटानों की शंख्या समान किन्तु द्रमान संख्या भिन भिन होती है उसे ही समस्थानिक आईसोटोप कहा जाता है त के जो की परवाड़ संक्या सामान होते है प्रंत द्रबमान शंक्या भिन भिन होते हैं इन तीनों का आप सभी का राइट अंसवर्स है 1662 औपसंस आप सभी का राइट अंस्वास है डी औपसंस चलिए दोस्तों अगले क्योंस के तरब मूप करते हैं वीडियो अच्छा लगे लाइक करना ना भूलिएगा किसी तत्व की रासाइनिक प्रकृत यानि केमिकल नेचर निम्लकित में से किस पर नेरबर है तो साथ हो इस का राइट अंस्वास आप सभी को बताना है नीचे दिएके कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करिएगा बी ऑपसंस आप सभी का राइट अस्वास है संयोजी इलक्टान पर किसी तत्व की रासाइनिक प्रकृतिक केमिकल नेचर यानि कोई भी तत्व है कोई भी दो आधार भूत बल दो सातियों नेटरानों के बीच आकर्शल बल उपलद करा सकते हैं तो इसक्यूस का राइट अंस्वास आप सभी को बताना है सातियों इसक्यूस का राइट अंस्वास सी ओपसंस आप सभी का राइट अंस्वास है गुरुत्वी और नाविकी यानि सी options आप सभी का राइटन स्वस है दो नियोट्रानों के बीच आकर सर बल साथियों निम्न होते हैं आप सभी को बता दें पहला गुरुत्वी बल और दूसरा नाविकी बल यानि इस questions का सी options आप सभी का राइटन स्वस है आईए अगले questions की तरफ मूब करते हैं निम्नकित मेंशे किस्ट में रिडात्मक आवेश होता है रिडात्मक आवेश मतलब इलक्ट्रोन की आवेश इलक्ट्रोन की चार्ज जादा होती है आप सभी को बताना चाहते हैं साथियों हमने बताया था इलक्ट्रोन में रिडावेशिद चार्ज होती है प्रोट्रोन में धनावेशिद नियूट्रोन में उदासी इन चार्ज होते हैं तो साथियों इस questions का राइट अंसर्स आप सभी का C options बीटा किरल बीटा किरल में इसमें रिड़ावेसिट चार्ज होते हैं आईए दूस्तों अगले questions की तरफ मूप करते हैं एक प्राकृतिक बहुलक है तो साथियों एक प्राकृतिक बहुलक क्या है बहुत ही simple questions है हमने आप सभी को पहले ही बता साथियों आप लोग अगला questions देखिए बहुलक जो विसेस्ता बरतनों पर ना चिपकने वाली सता के रूप में प्रियोक्त होता है आप लोग कोई कोई बरतन देखे होगे साथियों नीचे पेड़ी पर बहुत चमकदार लेप लगी होती है वह बरतन को जलने से बचाती है तो साथियों वह बरतन को जलने से बचाती है आखिर में वह लेप क्या होता है आपका right answer साथियों हो जाएगा इसक्यूसिंस का बी options टेफलान की लेप लगा होता है आईए दोस्तों अगले questions की तरफ मूप करते हैं bulletproof कांच बनाने के लिए कौन सा बहुलक प्रियोक्त होता है ऐई दुस्तों अगले क्युस्संस के तरफ एक प्रॉकतिक भहुलक है तो एक सारी प्राक्रूटिक बहुलक सत्य व क्या है कि अस घ्यों को बता द हெ सातियों से लिल इसी किसके बहुलेकी करण द्वारा प्राप्त किया जाता है , तो कुस्यों का राइट अंसो in आ हैं , आप चबी का Vinyl Chloride d-option आप सभी का राहिट अंसोस है , इसी के बहुलेकी करण के द्वारा PVC प्राप्त किया सायगताना कौन सा बहुलब पूलगी प्रूब चैकट बनाने में पक्राइब किया जाता है तो श्राश का राइट अंसर्स आप सभी को कमेंट We q países में बताना है इस एस का राइट अंसर्स आप लेटे डाउट हो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए गाच चलिए वीडियो को जाज़ार सेर तथा चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए गाज जिससे आपको हर एक इन्फॉमेशन चलिए फिल सके चलिए फ्रेंट थाइं